नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि। मैं उस दिन मैंने बताया था कि एक पूरे गांव का पलायन Farrukhabad ज़िले में, जिसका नाम जो पांचाल देश हुआ करता था, उसका नाम बदलकर आंताओं ने Farrukhabad रखा और Farrukhabad ज़िले में एक जहानगंज थाना और जहानगंज थाने में एक गांव पितौंजा गांव। पितौंजा गांव में धीरे धीरे करके पिछले पंद्रह वर्ष में मुस्लिम आबादी लगभग नब्बे नब्बे पचानवे परसेंट हो गई और वहाँ से चालीस परसेंट के लगभग हिंदू आबादी माइग्रेट किया। सपा के शासन में, फिर बसपा के शासन में, फिर सपा के शासन में और अब बीजेपी के शासन में भी माइग्रेट होने की सिचुएशन है। मुसलमानों ने इतना अत्याचार मचा कर रखा कि हिंदू आबादी वहाँ से धीरे धीरे पलायन कर रही थी। मैंने आपको बताया था कि उस गांव में मैं प्रवास करने वाला हूँ। मैंने उस गांव के लोगों को ये कहा था कि मैं आपके गांव में आऊँगा और आपके साथ बैठूंगा, अगर आपको लीगली कोई समस्याएं होती हैं तो आप मुझे बता सकते हैं, यदि आपको पॉलिटिकल कोई समस्या होती है तो आप मुझे बता सकते हैं। मैं उस गांव में गया। जब ये सूचना जो मैंने कहा था, ये सूचना प्रशासन को हुई तो प्रशासन ने हालांकि पहले से वहाँ पुलिस फोर्स लगा कर रखी थी। पुलिस फोर्स खूब सारी लगी हुई थी और उस पुलिस फोर्स ने हमें रास्ते में ही मिली और कहा, सर हम आपको गांव घुमा कर लाते हैं। हम जाना चाहते थे कि गांव में जाकर हम पहले से समझ सकें कि आखिर सिचुएशन क्या है। ऐसी सिचुएशन में जब हम उस परिवार के साथ मिलते तो वहाँ के मुसलमान ज़रूर कुछ ना कुछ एक्टिविटी करते, लेकिन पुलिस प्रशासन पहले से अलर्ट था। इसलिए हम जब वहाँ पर गए तो सिचुएशन ये हुई कि गांव से मुसलमान ऑलरेडी जा चुके थे। मैं जब प्रवास करने गया तो हमारे साथ विश्व हिंदू परिषद के आ, प्रांत के मन, प्रांत के संगठन मंत्री मधुराम जी और बजरंग दल के काफ़ी लोग और भाजपा के भी काफ़ी लोग, संगठनों के काफ़ी लोग, हिंदुत्ववादी लोग जो Farrukhabad ज़िले को बिलोंग करते हैं, वो बहुत सारे हमारे साथ हो लिए। हम गांव में जाकर जब उस परिवार से मिलने गए तो आप देखिए कि गांव ने कैसे तैयारी करके रखी थी। अगर पुलिस फोर्स ना होती तो हो सकता है कि वहाँ कोई घटना घटित होती। पुलिस फोर्स ना होती से मतलब मेरा है कि गांव में उन परिवारों के पास पहुंचने से पहले रातों रात सड़क बनने का प्रावधान रहा होगा, चूँकि गांव के प्रधान, गांव पूरा आ, मुसलमानों का है तो प्रधान भी मुसलमान ही रहा होगा। वहां पर पहले से सीसी के खड़ंजा, सीसी का रोड डाला गया शाम को। जैसे आज मैं जाने वाला हूँ, एक दिन पहले मैंने घोषणा की तो रातों रात वहाँ पर वो डाला गया और उसको पकाने के लिए, ये बताने के लिए कि हम यहाँ पर ये चूँकि ये सिचुएशन है, उसमें बहुत सारे लकड़ी के झाड़ फंटूस डाले गए चारों ओर से, ताकि कोई भी गाड़ी वहाँ प्रवेश न कर सके। मैं जैसे ही वहाँ पर गया तो गाड़ियाँ वहाँ परिवार के घर से लगभग 500-800 मीटर पहले, यानी कि एक किलोमीटर से थोड़ा कम पहले रोक दी गई। अब वहाँ से पैदल जाना था। हम वहाँ से घुसे तो मालूम पड़ा कि नहीं, ये तो चारों लकड़ियाँ डाल के रखी हुई हैं। तो दिमाग में बात आई, क्या पहले से कोई साजिश रखी गई थी कि हम लोग जब वहाँ पहुँचेंगे तो हमले की हमले की व्यवस्था की गई थी या हमला सोच कर रखा गया था। मुझे बिकरू कांड याद आ रहा था। जब मैं और आगे बढ़ा तो मालूम पड़ा कि वहाँ से रास्ता साफ है। वो शुरू में ही एक सौ मीटर का वो बनाकर रखा गया था और चारों लकड़ियाँ डाल के रखी गई थी, कोई भी वाहन अंदर प्रवेश नहीं कर सकता। हम पैदल पैदल परिवार के पास तक गए। जब परिवार में हम एक घर में बैठे तो वहाँ बुज़ुर्गों को बुलाकर पूछने की कोशिश की। हमने उनसे पूछा कि आखिर समस्या क्या है, तो उसमें एक दलित भाई आए। उन्होंने कहा कि भाई साहब, हम मैं दलित हूँ और हमको मेरे घर की ज़मीनों को मुसलमानों ने कब्जा कर लिया है। हमारे मोहल्ले में जहाँ हमारे एक दो परिवार हैं, वहाँ मेरी ही अपनी ज़मीन को कब्जा करके वो रहते हैं, नंगे लेटते हैं। जब हम उनको कहते हैं कि ऐसे मत लेटो तो वो कहते हैं कि तुम गांव छोड़कर चले जाओ। जैसा कि मुस्लिम आक्रांताओं का अपना एक तरीका रहा है, और वो तरीका ये था कि वो मीट मच्छी खाना, हिंदुओं के परिवारों की तरफ फेंकना, गौकशी करना, आ, उनकी लड़कियों को छेड़ना, लव जिहाद, ज़मीन जिहाद, ये सब करना, ये उनकी चूँकि मूल प्रवृत्ति रही है, इसलिए यहाँ पर भी सेम वैसा ही कुछ चल रहा है। हालांकि ये मुसलमान मुसलमान नहीं है, मैं बार-बार कहता हूँ ये आक्रांता नहीं है। आक्रांताओं की भाषा ज़रूर बोलते हैं। क्यों? क्योंकि इनके पूर्वजों के साथ उन आक्रांताओं ने जो किया होगा, जिसकी वजह से ये कन्वर्ट हुए। मुस्लिम समाज वहाँ से पूरा भाग चुका था। जब हम पहुँचे तो पुरुष नाम की व्यक्ति नहीं था और बहुत सारे घरों में ताले लगा चुके थे। उनको लगा कि पुलिस फोर्स बहुत सारी आ गई है, पता नहीं क्या हो सकता है। जबकि पुलिस फोर्स का कहना था कि हम आपको सिक्योरिटी देने के उद्देश्य से आपके साथ चल रहे हैं। आक्रांताओं के इन तथाकथित वंशजों ने जो वहाँ गड़बड़ियाँ करके रखी, परिवारों को सता कर रखा, उन परिवारों से हमने पूछा तो उन्होंने कहा कि हमारे एक दलित भाई ने कहा हमारे 20 परिवार छोड़कर जा चुके हैं। तो मैंने उनसे पूछा किसके शासनकाल में, तो उनका कहना था कि मायावती के शासनकाल में गए, मुसलमानों ने हमको परेशान किया, हमारे परिवार के लोग घर छोड़ छोड़कर चले गए।
कुछ यादव परिवार वहाँ पर थे, उनसे मैंने पूछा तो उन्होंने कहा कि साहब अखिलेश की सरकार के समय पर भी यही सिचुएशन थी और जब हम कंप्लेंट करने जाते तो फिर मुसलमानों का पक्ष ही अखिलेश सरकार के लोग यानी कि उस समय का प्रशासन लेता और हम मारे जाते। अब बीजेपी सरकार के समय पर पहली बार ऐसा हुआ है कि हमने कंप्लेंट की है, लोग आए हैं और प्रशासन कुछ एक्टिविटी कर रहा है। फिर भी प्रशासन में एक सीओ साहब हैं, मैंने उस दिन भी बताया था कि सीओ एक मुस्लिम है, सीओ साहब हैं जो लगातार, मतलब उस क्षेत्र के सर्किल ऑफिसर जो लगातार मुसलमानों का पक्ष ले रहे हैं। लड़की के साथ लब जिहाद करने का या छेड़ने का प्रयास किया गया और जो कंप्लेंट करने गया कंप्लेनेंट को ही उल्टा परेशान करने का काम सीओ साहब ने किया। हालांकि एसएचओ के बारे में बताया कि साहब एसएचओ एक्शन ले रहा है। हमने परिवार से और बातें पूछी तो उन्होंने कहा कि साहब हमारी कोई सुनने वाला नहीं है, ये पहली बार है कि आप लोग आए और इससे पहले कोई सुनने वाला नहीं था, प्रशासन भी हमारे खिलाफ ही काम करता था। ये पहली बार है कि प्रशासन अगर एक्शन नहीं ले रहा है तो हमारे खिलाफ भी नहीं काम कर रहा है। लेकिन प्रशासन ने एक अच्छा काम ये किया कि जिस पूर्व प्रधान के द्वारा ये सब रचा गया, मुस्लिम पूर्व पूर्व प्रधान, उसने जो ज़मीनें कब्जा करके रखी थी ग्राम पंचायत की, उसने पोल्ट्री फार्म खोल कर रखे थे, उसने जो वहाँ गौकसी के केंद्र खोल कर रखे थे, प्रशासन ने उन सभी स्थानों को गिरा दिया। गिराने के बाद उन ज़मीनों को साफ करवाया, ग्राम पंचायत को सौंपा। लेकिन जो ग्राम पंचायत दोबारा बनी वो भी मुस्लिम ही है, तो वो एक से छूटेगा दूसरा कब्जा कर लेगा, कोई पता नहीं है कि उसका क्या होगा। लेकिन ये जो चार पांच परिवार हैं, इन परिवारों को हमारे जाने के बाद इतना हौसला मिला, इतना हौसला मिला कि उन्होंने कहा कि साहब हम पहली बार कहने की स्थिति में हैं, लेकिन अगर भविष्य में हमारा साथ ना दिया गया तो समस्या हो जाएंगी। इसके लिए उन्होंने बताया कि एक जब कंप्लेंट पहली बार की थी तो उस कंप्लेंट के बाद में गांव के बाहर बैठा था तो कुछ मुस्लिम आए और उन्होंने हमसे कहा कि ये सरकार कब तक तुम्हारा प्रोटेक्शन कर पाएगी, हम तुम्हें फिर मारेंगे, तो मेरा क्या कर लोगे। चूंकि पहली बार जब एफआईआर हुई थी तो एक सौ इक्यावन के चालान करके मुलजिमों को बंद किया गया था और एक सौ इक्यावन का चालान आप सब जानते हैं, वो एक चालान होता है शांति शांति भंग करने की आशंका। तो पुलिस ने एक सौ इक्यावन का चालान किया था। उस चालान के बाद उनको छोड़ दिया गया। छोड़ने के बाद वो फिर आए तो उन्होंने कहा देखा क्या कर लिया पुलिस ने, क्या कर सकती है पुलिस, और अब की तुम्हें बहुत मारेंगे। इसके बाद हमारे कहने पर उन्होंने दोबारा एक एफआईआर लिखवाई थी। दोबारा एफआईआर में कुछ मुलजिम दूसरे मिले थे और पहली एफआईआर जो छेड़छाड़ की थी उसमें पुलिस हरकत में आई। पुलिस का जो हल्का इंचार्ज था उस हल्का इंचार्ज ने कुछ उठावाधरी करनी शुरू की, वहाँ से कुछ लोगों को उठाना शुरू किया, कुछ लोगों की गिरफ्तारी की। गिरफ्तारी करने के बाद हम लोग जब मिलने गए तो मैं जब गया उससे पहले प्रशासन ने कहा कि हमने कार्रवाई करी हुई है, हमने लोगों को उठाया हुआ है, ऐसी सूचनाएं आईं।
जब हम वहाँ गए तो वहाँ से आने के बाद एक और एक्टिविटी हुई और वो एक्टिविटी हुई कि वो जो मुस्लिम सीओ है, उस सीओ ने जो हल्का इंचार्ज था, जो गिरफ्तारियाँ कर रहा था, जो दबिश डाल रहा था, उसको लाइन हाजिर करवा दिया। उसके लाइन हाजिर के ऑर्डर हो गए इस बात को लेकर कि ये सबसे ज़्यादा यही परेशान कर रहा है, शांति व्यवस्था भंग कर रहा है, ये अपनी ड्यूटी नहीं निभा रहा है। यानी कि अगर एफआईआर पर कोई व्यक्ति किसी को उठाता है, किसी व्यक्ति को पुलिस गिरफ्तार करती है, उसका मुकदमा बनाती है, तो ये वो अपनी ड्यूटी को सही से डिस्चार्ज नहीं कर रहा है और वो एज पर मुस्लिम कॉन्सेप्ट काम नहीं कर रहा है, तो सीओ साहब तो मुसलमान हैं, वो शासन नहीं है, वो सीओ नहीं है, वो मुसलमान ही हैं। और आक्रांताओं का नियम है तो उन नियमों का पालन अगर लोग उन नियमों के अनुसार लोग काम कर रहे हैं तो फिर ये जो हल्का इंचार्ज है वो गलत काम कर रहा है, हल्का इंचार्ज अपनी ड्यूटी को परफॉर्म नहीं कर रहा। ये सब कुछ सामने आया। दूसरे दिन वहाँ के लोगों ने फ़ोन करके बताया कि भाई साहब ये तो उल्टा हो गया, क्योंकि हमने एक वहाँ पर कमेटी गठित की और उस कमेटी को ये बत, उन लोगों को संपर्क दिया और कहा कि अगर आपको कोई भी तकलीफ होती है तो आप इस कमेटी को खबर कर सकते हैं, वो हमको सूचना देगी और हम उस पर पुनर्विचार करेंगे। उस कमेटी को खबर आई कि साहब हल्का इंचार्ज लाइन हाजिर कर दी गई जिन्होंने गिरफ्तारियां की थी। हमने उस कमेटी से बात की तो विश्व हिंदू परिषद के जिला संगठन जिला मंत्री ने एसपी को फ़ोन करके पूछा कि ये क्या कर रहे हैं। तब जाकर सीओ के ऑर्डर को एसपी ने रोका और उस हल्का इंचार्ज को लाइन हाजिर करने से रोका गया। लेकिन यहाँ पर अभी भी एक समस्या है कि सीओ जो कि बड़ा अधिकारी होता है, नो डाउट एसपी के नीचे सीओ ही बैठता है और जो एसएचओ है या पुलिस स्टेशन है, पुलिस स्टेशन के ऊपर सीओ बैठता है जो उसकी निगरानी करता है। और सीओ अगर अभी भी ये सोच कर बैठा है कि वो मुसलमानों की रक्षा करेगा, जो आक्रांता है, जो लड़कियों को छेड़ रहे हैं, जो ज़मीनों को कब्जा करके रखे हैं, अगर वो उनकी मदद करेगा और कर रहा है, और ये भी संभव है, वहाँ के लोगों का कहना है कि ये संभव है कि सीओ की ही शरण में कहीं ये अपराधी बैठे हों, कहीं छुप कर बैठे हों और इनको संरक्षण सीओ दे रहा हो, क्योंकि सीओ बार बार इनकी मदद कर रहा है। अब हमने प्रशासन से कहा कि इस सीओ को बदलने का क्या इंतज़ाम है, तो प्रशासन उसकी उस बात को गंभीरता से नहीं लेता। उसका कहना है कि नहीं, एसएचओ सब कुछ है और सीओ उसमें कुछ नहीं कर सकता। हमने तफ्तीश, उसका जो ऊपर से तफ्तीश है किसी दूसरे सीओ को दे रखी है और ये सीओ रहेगा यहीं पर, लेकिन कोई दूसरा सीओ इसके ऊपर इसको निगरानी करेगा। ये फार्मूला कुछ अच्छे से समझ नहीं आया और परिणाम बुरे होते दिखाई दे रहे हैं। मैं फिर से उन लोगों से संपर्क करने का प्रयास किया, मैंने कुछ लोग भेजे और उनसे संपर्क किया तो खबरें आईं, उसके अनुसार एसपी से बात हुई। लेकिन हम इस पूरे प्रयास में लगे हैं कि उन लोगों की जो ज़मीनें, मैंने उनसे कहा कि आप एक सूची बनाइए कि किन की किन की कौन सी प्रॉपर्टियां यहाँ पर मुसलमानों ने कब्जा करके रखी हैं, उनके दाखिल खारिज के कागज़ कौन से हैं, उनके बैनामे, बैनामे मतलब उनकी रजिस्ट्री किसके पास है, और ये जब सब पूरा प्रकरण आप बना लीजिए, हमारे पास लेकर आइए, तो हम प्रशासन से बात करेंगे, पैमाइश करवाएंगे। प्रशासन अगर नहीं करता तो कोर्ट में केस फाइल करेंगे और कोर्ट में केस फाइल करके सरकार से बात करेंगे, फिर आपको न्याय मिलेगा। आपको न्याय देने के, दिलवाने के लिए हम कटिबद्ध हैं। चूँकि मैं मूलतः Farrukhabad का रहने वाला हूं इसलिए, और वहां आता जाता रहता हूं, इसलिए मैं वहां आपकी मदद कर सकता हूं। वहां मेरे पास टीमें हैं। राम मंदिर आंदोलन ना, राम मंदिर अभियान के समय पर हमने हर गांव में पाँच पाँच सात सात लोगों को बनाया था और सभी ग्राम पंचायतों को मिलाकर लगभग तीन से चार हज़ार लोग, साढ़े तीन हज़ार हम लिस्टेड करके लाए थे, साढ़े तीन से चार हज़ार लोगों की को नियुक्त किया था। वो चार हज़ार लोगों में से लगभग ढाई से तीन हज़ार लोग आपका सहयोग करने के लिए तैयार है, जो मेरी व्यक्तिगत, जो, जो मेरी राम मंदिर निधि समर्पण की टीम बन गई थी। इसलिए वहाँ पर पूरी कोशिश की गई। मैंने चूँकि घोषणा की थी कि मैं वहाँ पर जा रहा हूँ और पूरे देश को बताकर मैं गया था कि मैं वहाँ जा रहा हूँ, इसलिए मेरी जिम्मेवारी बनती है कि मैं पूरे देश को ये भी बताऊँ कि वहाँ जाने के बाद क्या हुआ और कैसे हमने वहाँ पर कार्य पूरा किया और कैसे उन लोगों को सांत्वना दी और क्या किया। इसलिए आपको मैं सूचित करने के लिए ये पोस्ट बना रहा हूँ। Thank you very much.
इस पूरी ऑर्गेनाइजेशन को चलाने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन से हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे कि लॉ स्टूडेंट्स को, लॉयर्स को और आम आदमी जो लॉ जानना चाहता है वो पेड प्लस फ्री क्लासेस का लाभ ले सकता है।